हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अनमोल और आप लोग देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल इटेरनीटी लर्नर्स आज की वीडियो में म्यूजिक थियोरी के बारे में जानेंगे समझेंगे और ये भी बता लगाने की कोशिश करेंगे कि म्यूजिक थियोरी क्यों important रहती है प्रेडियूसर्स के लिए बाकि क्योंकि म्यूजिक थियोरी एक vast topic है इसलिमें सारी चीज़े इस वीडियो में cover नहीं कर पाया पर अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं म्यूजिक थियोरी के और parts बनाओ या फिर इस series को आगे continue रखो तो मुझे comment section में जरूर बताइएगा बाकि आप बिना देर करें start करते हैं हमारे इस topic को तो सबसे पहली चीज़ जो हम लोगों की दिमाग में आती है वो यह है कि यह music theory है क्या तो music theory basically कैसा concept है जिसे musician या फिर producer लोग इसलिए सीखते हैं जिससे वी जान सके कि music कैसे काम करता है music theory के अंदर आपको अलग-अलग concept और अलग-अलग नियम देखने के मिल जाएंगे जो कि हमारी मुदत करते है production में और साथ-चाथ music को और अच्छी तरीकी से समझने में जैसे English शीकते टैम हम English grammar से अलग-अलग elements के बारे में जानते हैं जिनकी मुदत से हमारे एक sentence बनता है ठीक उसी तरीकी से music theory की मुदत से ये जानते हैं कि कौन-कौन से मेरे अलग-अलग elements होते हैं जिनकी मुदत से मारा music बनता है और अगर आपको music theory की knowledge है तो आप उसे instrument को और ची तरीक से जान सकते हो और आपको आसानी होगी उस instrument को play करने में दूसर फाइद है यह कि अगर आप अपनी खुद की melody, tune या फिर music बनाने चाते हैं और अगर आपको music theory की knowledge है तो आपका काम और आसान हो जाएगा और साथी साथ इससे आपको उतना time नहीं लगेगा जितना time आपको लगता था बिना music theory की और आपको ये भी पता लगेगा कि क्या आप सही कर रहे है और क्या आप गलत इसके अलावा अगर आप अपनी किसी producer दोस्त के साथ या फिर किसी musician के साथ बैठे हो आप उसके साथ भी easily communicate कर पाओगे अगर आपको music theory आती है तो अब क्योंकि आपको इसमें अलग-अलग terms या फिर अलग-अलग चीजों के नामों के बारे में बता चलता है तो इससे आपको आसानी हो जाती है फिर piano layout इस interface में आपको नीचे की तरफ black color की white color की कुछ lines तेखने के लिए मिल रहे होगी जो की repetitive manner में लगी वी है जिने हम कहते है black keys और white keys अब अगर मैं इन keys में से किसी भी एक key पर करता हूँ इस तरीके से press तो ये जो चीज आपको सुनने के लिए मिली जैसे मैंने किसी key के पर प्रेस किया इसे हम कहते है note हर एक instrument में जो हमारी sound होती है vibration के थुरू produce होती है जितनी तेज vibration होगी उतना high आपका note sound करेगा और जितनी slow आपकी vibration होगी उतना low आपका note sound करेगा जैसे अभी जो note मैंने बजाया अगर इसकी vibration fast होती तो ये sound करता कुछ ऐसा वही अगर इसकी vibration slow होती तो ये sound करता कुछ ऐसा तो यह तो था यह note और sound का एक छोटा सा concept अब हम आगे कुछ terms के बारे में भी जान लेते हैं जैसे tone, semi tone, half step, whole step अब चलिए मैं इस interface में से किसी भी key को choose कर लेता हूं जैसे इस वाली key को मैंने choose कर लिया अगर मैं इस key से next key मतलब जो उपर black color की की आपको देखने के लिए मिल रही है अगर मैं इस white key से black key पे जा रहा हूं या फिर tone, तो ये तो बात ही कुछ terms की जिनके बारे में आपका जानना जरूरी था अब हम दुबारे से piano की interface की तरफ आ जाते हैं और कुछ और चीज़े भी जान लेते हैं तो जैसे मैं आपको starting में बजाया था कि जो भी हमारी white key से या फिर black key होती है और black keys, white keys से और अच्छी तरीके से familiar होने के लिए हम हर एक key का चाहिए हो black key हो white key हो उनका नाम जानेंगे जिससे हम उन keys को उनके नाम से ही पुकार सके है और हमें कोई confusion ना हो जब कोई किसी key का नाम ले अब जो भी आपका keyboard या फिर piano रहता है इसकी जो सबसे पहली key सबसे पहली जो आपको वाइट की देखने के लिए मिल रही है इसका नाम होता है A इसके बाद आपको उपर की तरह एक black key देखने के लिए मिल जाती है तो फिलहाल किलम black keys की बात नहीं करते हैं सबसे पहले हम white keys को cover कर लेते हैं तो सबसे पहली हमारी key है A A के बाद अगली key आती है हमारी B key जो आपको देख रही है इसके बाद आती है C, D, E, F, G और फिर G के बाद आप देखते हैं तो दुबारा से A, B, C, D, E, F, G इस तरीके से क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है बार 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 तो इसी repetitive manner या इसी repetitive pattern की मैं बात कर रहा था अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि यह चीज सिर्फ white keys पर apply हो रही उपर आपको जो black keys भी देखने के लिए मिल रही है उन black keys के साथ भी ऐसी repetition हो रहा है बार बार अब एक बार मैं आपको white keys का arrangement दुबारा से बता देता हूँ तो white keys का हमारा arrangement को चिस अकौर्डिंग था A, B, C, D, E, F, G एकदम स्टार्टिंग से बात कर रहा हूँ है पियानो की पहली keys है यह जो साथ keys का मैंने नाम लिया इनको आप एक साथ collection में natural notes भी कहते हो तो फिलाल इतनी बात करते है white keys की आप बार ही आ जाती है हमारी black keys की क्या उनका order है क्या उनका arrangement है तो black keys की जो आपकी naming है वो generally दो तरीके से जानी जाती है एक sharps में और एक flats में अब इन दोने तरीकों से कैसे black keys की naming या ordering करी जाती है वो भी हम जान लेते हैं और कैसे हम इसे आसानी से याद रख सकते हैं वो भी चीज जान लेते हैं तो जो पहला तरीका है naming का या फिर ordering का इन black keys का वो है flats का तो flats में किस according यह जो black keys है arranged है या ordered है वो भी जान लेते हैं तो मेरे इस keyboard में सबसे पहली white की है वो है A और A के just बाद आपको यह black key देखने के लिए मिल रही है इसका नाम है B flat यह जो आपको capital B के बाद एक small b do और इसी तरीके से आगे repetitive pattern है घ्मारे ब्लैक इसका जित बाद हों गया आपकी जो black key इसकी naming flats में किस तरीके से होती है अब हम यह भी जान लेते हैं कैसे हैं मैं इस चीज़ को आसानी से याद रख सकते हैं तो यहाँ पर अब मेरा keyboard देख सकते हैं यहाँ पर मेरी है B white की इससे half step पहले मैं जाऊं तो यह black की जो मेरी दिख रही है यह हो गई B flat, D से half step पीछे जाऊं तो यह होगी मेरी D flat E से half step पहले हैं तो यह होगी E flat G से half step पहले हैं तो यह होगी G flat A से half step पहले हैं A flat और B से half step पहले हैं तो B flat अब यह तो बात होगी flats में black की इसके arrangement और order की अब हम sharps में भी इसके order या फिर naming को जान लेते हैं तो sharps के according जो आपकी B-flat की है, इसे आप कहते हो A-sharp, इसके बाद C-sharp आ जाती है, D-sharp आ जाती है, F-sharp, G-sharp, A-sharp और इसी तरीके से अब बहुत continuously चल रहा है, repetitive pattern, अब इसे हम याद कैसे रखें, तो सबसे पहली की जो मेरी keyboard पर आप लोगों को दिख रही है, वो है A, A से आगे half step, यह होगे अपना A-sharp, बस कुछ इसी तरीके से आपका pattern sharps में black keys का, जो notation होता है, आपका sharp का, वो होता है, आपका hash का symbol, जो आपको देखने के लिए मिल रहा है है, आप फोटो में भी, कि C और C के बाद आपको दिख रहा है, एक hash का symbol, इसे हम sharp कहते हैं, अब यहा हमारा octave का concept, अगर मैं simple बाशन में आपको octave के बारे में बोलू, तो octave जो होता है, हमारा 12 keys का combination होता है, जिसमें आपकी black keys और white keys दोनों include होती है, अगर मैं keyboard में बात करूँ तो जो आपका octave होता है, यह start होता है C white key से, जो आपको देखने के लिए मिल रही है, जैसे मेरी keyboard में यही C white की, इससे लेके अगले C तक, अगले C तक मतलब अगले वाले C को include ना करें, तो इतने जितने भी मेरे white keys या फिर जो आपको black keys देखने के लिए मिल रही है, यह सारी मेरी octave के अंदर, और यह मेरी कहलाएगी एक octave, जिसमें आप देख सकते मेरी black keys भी include है, और नीचे क तरह white keys भी include है, मैं यहां से आपको गिन के भी बता देता हूँ कि कितनी keys वारी है हमारी total, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, क्यारा, बारा, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो 12 keys का combination था, यही मेरा है, एक octave, एक octave में हमारी white keys कितने होते हैं, चली यह भी किन के देख लेते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तो साथ होती है हमारी white keys, black keys कितनी होती है, एक, दो, तीन, चार, पांच, तो साथ white keys, पांच, black keys, 7 plus 5 होगे आपका 12, और यही कहलाता है आपका एक octave, अब इसी keyboard में आपको starting की तरफ 3 key देख नहीं है, जो कि C से start होना चाहिए तो यहाँ पर ऐसी कोई condition नहीं है, इसलिए हम इसे octave में नहीं कहेंगे, keyboard में starting में इन तीनों keys का होने का reason सिंपली सही है, कि जो भी pianist है musician रहेगा, उसके लिए easily सभी chord या scales को बजाना आसान रहे पाए, इसलिए इन तीनों keys को starting में रखा गया है, अभी अगर आपको chords या scales सुनके थोड़ी confusion हो रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो चिंता मत कीजिए, music की element है, जिनने हम आगे जानने वाले है, तो जैसे मैं आपको बता है कि इस C से लेके यहाँ पर B की को इंक्लूड कर लें, तो जितने भी आपके 12 keys आगे, ब्लैक की, इस वाइट की, इसको मिला के, यह आपका एक octave है, और इसी तरीके से आगे भी, अगर मैं इस C, यह जो C वाइट की, आपको देखने के मिल रही है, अगर यहाँ से लेके, यह B वाइट की है, जो मेरी यहाँ तक, जितने भी note से मेरे 12, यह भी हमारे एक octave ही बना से, अब एक बाद दिमाग में आती है कि इस वाले octave में और इस वाले octave में इन दोनों में अंतर क्या रहेगा, अंतर सिंप्ली सा यह रहेगा, इसकी sound में, जो आपकी key की sound है, उसमें और साथी साथ जो sound की frequency है, इसमें अंतर रहेगा, जैसे जैसे में octave में आगे की तरफ बढ keys की ordering है, उसके बारे में भी बता देता हूं, तो जो हमारे keys का order रहता है किसी octave में, वो इस according है, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, तो कुछ is according रहता है हमारे keys का order, अगर मैं ऐसे भी read कर रहा हूं, तो मैं कुछ is according read करूंगा, अब next हमें एक और important topic के बारे में जान लेते ह तो अगर scales को पर मैं simple भाषर में आपको explain करूं, तो scales जो होती है हमारी set या combination होती है, कुछ musical notes की, जो कि आपस में अलग या फिर अजीब sound नहीं करती है, और इनकी frequency या फिर जो pitch रहती है, वो कहीं ना कहीं ये एक समान रहती है, अब scale के concept को जानना है, इसलिए भी हमारे ल elements होंगे, वो किनके notes की मदद से बन रहे होंगे, अब scales के कुछ types भी होते हैं, जैसे major scale, minor scale, blues scale, pentonic scale, और बहुत सार अलग लग तरीके के scales होते हैं, जिनका इस्तमाल song या फिर music बनाने के लिए किया जाता है, इसके अलग लग types आपस में differentiate is according होते हैं, कि कि scale के इंदर कितने number of notes होंगे, उस according के differentiate रहते हैं, बाकि most commonly और widely used scale types होते हैं, वो आपके major और minor scale होते हैं, अब जैसे मैं आपको बता है कि scale के अंदर आपके set off या फिर number of notes रहते हैं, तो अब यह भी question arise होता है हम लोगों की दिमाग में कि हमें कैसे बता चलेगा कि इस scale के इंदर कितने number of notes होंगे, total number of notes होंगे 7, बात करूँ pentatonic scale की, तो इसके इंदर total number of notes होंगे 5, blues scale में आपके total number of notes होंगे 6, बाकि harmonic minor scale में आपके total number of notes होंगे 7, chromatic scale में आपके all total 12 notes आ जाते हैं, जितने हमारे octave में रहते हैं, बाकि whole tone scale में आपके whole step वाले notes आ जाते हैं, वो आ जाएंगे, तो ये तो बात थी कि कितने number of notes होते हैं आपके किसी particular scale में, पर अब हम ये भी जान लेते हैं कि किसी particular specific scale के अंद के 7 notes find out करने, तो मैं कैसे कर सकता हूँ, ये चीज़ के बारे में जान लेते हैं, तो जैसे मुझे 4 example C major scale के अंदर के 7 notes find out करने, तो इसके लिए simply एक short trick formula है, उससे कैसे इस्तमाल करते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, तो जिस भी scale के 7 notes आपको find out करने होते हैं, उसक जैसे ही आपको इस formula को जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, उससे आपको implement करना है, जैसे ये हो मेरा C note इस keyboard में, इस notes से मैं whole step आगे चलता हूँ, तो मैं पहुँच जाता हूँ D note ड student से whole step आगे आटाहो, तो मैं पहुँच जाता हूँ E note से इनके इंदर के 7 notes को find out करने का आपका formula है whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, whole step अब कुछ इसी तरीके से अगर आपको C minor scale के इंदर के 7 notes find out करने तो वो भी हम देख लेते हैं सबसे पहले हमारा root note हो गया C, C से हम whole step आगी चलेंगे तो हम पहुझाएंगे D पे D से हम half step आगी चलेंगे तो हम पहुझाएंगे E flat पे E flat से whole step आगी चलेंगे हम पहुझाएंगे F पे F से whole step आगी चलेंगे हम पहुझाएंगे G पे G से half step आगी चलेंगे तो हम पहुझाएंगे A flat पे A flat से हम whole step आगी चलेंगे हम पहुझाएंगे B flat पे तो यही आपके 7 notes है, C minor scale के अंदर के, अगर आपको बाकी scales के बारे में भी जानना है कि उसके अंदर के हम number of notes को कैसे find out कर सकते हैं, तो आप इस slide को थोड़ी देर के लिए pause करके इस चीज को पढ़ सकते हैं, अब हम बढ़ते हैं अपने next topic की तरफ जो कि है chords, तो chords को समझने स से पहले आपके एक topic clear होना चाहिए, जो कि है notes का topic, तो note क्या होता है basically, जब आप किसी भी key पे एक बार press करते हैं, तो जो sound आपको सुनने के लिए मिलती है, वो होती हमारी note की sound, वही अगर आप 3 या 3 से जादा keys को एक साथ press करते हैं, प्ले करते हैं, तो जो sound आपको सुनने chord, diminished chord, suspended chord, इन types से हमें पहले ही clear कर दिया जाता है, कि जो भी हम chord बनाएंगे, वो इन notes की मदद से बनाएंगे, अब हम कैसे इन chords को बनाते हैं, और कैसे आप इनके formula को याद रख सकते हो, फटा-फट उस type की chord को बनाने के लिए, वो भी हम फटा-फट जान लेते हैं, तो सब आगे आपको 5 गिनने हैं, जैसे इस तरीके से 1 यह हो गया, आगे 2, 3, 4, 5, 5th note हो गया मेरा E, इसके आगे 8, 6, 7, 8, 8, 8 one note हो गया मेरा G, तो C, E, G, यह जो तीन note हो गया आपके, यह आपके C major scale के note हो गया, जो major scale का formula उसे आपको दिमाग पर ध्यान रखना है, 1, 5, 8 का, मतलब यह हो गया मेरा 2, 3, 4, E flat, इसके आगे 8 तक, तो इसके आगे 5, 6, 7, 8, 8 पर आगया G, तो मेरे C, E flat, G जो हो गया, यह C minor chord को बना रहे हैं, एक साथ यह sound करते हैं कुछ ऐसे, next हम augmented chord को भी बनाना सीख लेते हैं, जैसे मुझे C augmented chord बनानी है, तो मेरा root note हो गया C पर, C से आगे मुझे आना है 5 तक, मतलब यह हो गया, 2, 3, 4, 5, 5 पर आगया, मेरा E, इसके आगे 9 तक जाना है, तो मेरे आगे 6, 7, 8, 9, 9 पर आगया A flat, तो किसे साब से हो गया, मेरा C, E, A A flat, यह मेरा बना रहा है, C augmented chord, at last हम diminished chord बनानी का formula भी जान लेते हैं, तो जैसे मुझे C diminished बनानी है, तो इसका formula होता है 147 का, तो C पर मेरा आगया 1, 2, 3, 4 पर आगे मेरा E flat, यह आगे 5, 6, 7, 7 पर मेरा आगया F sharp, तो C, E flat और F sharp, यह तीनों मिलके मेरा बना रहे C diminished chord, तो यह थे chords के कुछ types और कैसे आप उन्हें easily formula की मदद से बना सकते हो, अब वीडियो को end करने से पहले हमें एक और topic के बारे में जान लेते हैं, जो कि हमारा inversions का topic, तो piano inversions आपका एक तरीका है, जिससे आप E की chord को अलग-लग तरीके से बना सकते हो, या फिर अलग-लग तर कर सकता हो, वो क्या तरीका है, वो भी देख लेते हैं, तो मैं इससे इस तरीके से play कर सकता हो, जैसे मैं E-C-G, जैसे यहाँ पर मेरा e-note, c-note और g-note वो ही 3-note है, जो मेरे c major के इंदर थे, तो अगर मैं इससे कुछ इस तरीके से play करूं, तब यह मेरा c major ही क्यालाएगा, वहीं अगर मैं इसको इस तरीके से play करूँ जैसे G, C, E, यह रहा मैं जी से शुराद करूँ G, C, E, तो इस तरीके से भी अगर मैं play करता हूँ, तो तब भी मेरा C major chord ही होगी, बस जो चीज यहां पर change हो रही हो, sequence change हो रहा हमारे notes का, notes वही है हमारे तीन, वह सिसी के साथ अब हम पहुच चुके वीडियो के end में, मुझसे जितना हो सकता था, मैंने उतने topics cover करनी की कोशिश करी, इस part 1 में, अगर आप चाते हो, मैं इसके और part बनाओ, या और series बनाओ, music theory की, तो मुझे comment section में जरूर बताएगा, और यह वीडियो कैसी लगी, यह भी जरूर बताना, बाकि music related ऐसी और वीडियो के हमारे चैनल पर बने रही है, क्योंकि music related ऐसी और वीडियो हम चैनल पर लाते रहते हैं,